आज हम बनाएंगे कुंदरू से एकदम टेस्टी और यूनिक रेसिपी। अगर kundru ki recipe मेरे तरीके से बनाएंगे तो बच्चे हो या बड़े सभी को पसंद आने वाली है। kundru ki recipe बनाना शुरू करेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल में। आज हम बनाएंगे कुंदरू से एकदम अलग तरीके से न्यू रेसिपी। kundru ki recipe बनाना शुरू करेंगे। कुंदरू में डाल देंगे मसाले। मसाले में लेंगे धनिया। इसमें हम हाफ चम्मच धनिया लिए हैं। हाफ चम्मच पिसी मिर्च लेंगे। पिसी मिर्च और धनिया को कुंदरू में अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इसमें हम 250 ग्राम कुंदरू लिए हैं। कुंदरू को सबसे पहले दो पानी से अच्छी तरह धो लिए हैं। धोने के बाद कुंदरू को लंबे लंबे पीसों में काट लिए हैं। ये देखिए, कुंदरू में पिसी मिर्च और धनिया को अच्छी तरह मिक्स कर लिए हैं। कुंदरू हमारा तैयार हो गया है। कुंदरू को अभी साइड में रखेंगे। कुंदरू के लिए आगे की तैयारी कर लेंगे। गैस चालू करेंगे। कढ़ाई को गर्म हो जाने देंगे। कढ़ाई में डाल देंगे तेल। इसमें हम सरसों का तेल लेंगे। तीन से चार चम्मच तेल लेंगे। तेल को अच्छी तरह गर्म हो जाने देंगे। अभी गैस का फ्लेम हाई रखे हैं। तेल को अच्छी तरह गर्म हो जाने देंगे। ये देखिए, तेल हमारा अच्छी तरह गर्म हो गया है। तेल गर्म होने के बाद डाल देंगे मेथी। इसमें हम छोटे चम्मच में चौथाई चम्मच मेथी लेंगे। मेथी को थोड़ा सा फ्राई करेंगे। मेथी को फ्राई करने के बाद हम डाल देंगे प्याज। ये देखिए, मेथी हमारा फ्राई हो गया है। मेथी फ्राई होने के बाद डाल देंगे प्याज। इसमें हम दो चम्मच प्याज ले रहे हैं। प्याज को लंबे लंबे पीसों में काट लिए हैं। अभी गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखे हैं। प्याज को गोल्डन ब्राउन नहीं करेंगे। ये देखिए, प्याज को इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। प्याज में डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें हम हाफ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे। अदरक लहसुन को कुछ सेकंड के लिए पकाएंगे, इसको भी गोल्डन ब्राउन नहीं करेंगे। ये देखिए, अदरक लहसुन को कुछ सेकंडों के लिए पका लिए हैं। ये देखिए, बघार हमारा तैयार हो गया है। बघार तैयार होने के बाद डाल देंगे हल्दी। इसमें हम छोटे चम्मच में हाफ चम्मच हल्दी लेंगे। हल्दी डालने के बाद तुरंत ही डाल देंगे कुंदरू। इसमें हम 250 ग्राम कुंदरू लिए हैं। कुंदरू को चला लेंगे, कुंदरू को भून लेंगे। कुंदरू को पाँच से छः मिनट भून लेंगे। कुंदरू को लो फ्लेम पे पाँच से छः मिनट भून लेंगे। कुंदरू को बीच बीच में चलाते रहेंगे। कुंदरू में डाल देंगे नमक। इसमें हम हाफ चम्मच नमक ले रहे हैं। नमक और मिर्च अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए, कुंदरू को लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट भून लिए हैं। कुंदरू को ढक देंगे, कुंदरू को पका लेंगे। कुंदरू को बीच बीच में चेक करते रहेंगे। कुंदरू को चेक कर लेंगे।
ये देखिए, कुंदरू अभी नहीं पका है, कुंदरू को चला लेंगे। कुंदरू को लो फ्लेम पे बीच बीच में ढक ढक के कुंदरू को अच्छी तरह पका लेंगे। कुंदरू को दोबारा ढक देंगे, गैस का फ्लेम लो रखेंगे। लो फ्लेम पे कुंदरू को पका लेंगे। कुंदरू को दोबारा चेक कर लेंगे। ये देखिए, कुंदरू हमारा अच्छी तरह पक गया है। कुंदरू को चला लेंगे। कुंदरू को लो फ्लेम पे पका लिए हैं। अब कुंदरू को नहीं ढकेंगे, कुंदरू को खोल के एक से दो मिनट भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पे कुंदरू को लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट भून लेंगे। ये देखिए, लो फ्लेम पे कुंदरू को दो से तीन मिनट भून लिए हैं। कुंदरू हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। कुंदरू में डाल देंगे गरम मसाला। इसमें हम चौथाई चम्मच गरम मसाला ले रहे हैं। गरम मसाला को कुंदरू में मिक्स करेंगे। गरम मसाला डालने के बाद कुंदरू को ढक देंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। लो फ्लेम पे कुंदरू को एक मिनट पका लेंगे। कुंदरू को चला लेंगे। ये देखिए, मसाला डालने के बाद कुंदरू को लो फ्लेम पे एक मिनट पका लिए हैं। kunduru ki sabji तैयार हो गई है। गैस बंद करेंगे। kunduru ki sabji को निकाल लेंगे। ये देखिए, गर्मा गर्म एकदम अलग तरीके से kunduru ki sabji तैयार हो गई है। इस सब्जी को आप दाल चावल रोटी चपाती के साथ खा सकते हैं, पूड़ी पराठे के साथ भी खा सकते हैं, बच्चों के लंच में दे सकते हैं, बाहर अगर सफ़र में जा रहे हैं तो ले जा सकते हैं। अगर kunduru ki sabji पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। अगर आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें।